हेलो गाइस, स्वागत है आपका Amrita cuisine में और मैं आज आपके साथ बहुत ही यम्मी टेस्टी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं आपके साथ मीठा रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं केवल दो इंग्रेडिएंट से इस रेसिपी को तैयार करूँगी। इसके लिए मैं देख सकते हैं आधा किलो पनीर ली हूँ और इसे मोटे में मोटे पीसेस में कटना कट करना है। बहुत पतला पतला पीसेस बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये और ज़्यादा सूखता है तो और ज़्यादा पीसेस जो है ना छोटा छोटा हो जाएगा। इसलिए मैं इसका पीसेस थोड़ा बड़ा बड़ा और मोटा मोटा रखी हूँ। ये मैं घर का ही बनाया हुआ पनीर से इस रेसिपी को तैयार करूँगी। इसका जो है ना ये मीठा बहुत ही बढ़िया बनता है। मैं आपके साथ खुरमा मिठाई का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये इसको बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं होता है। आप इसे बहुत कम मेहनत में बना सकते हैं और ये बहुत परफेक्ट बनेगा, ख़राब भी नहीं होता है। मैं देख सकते हैं सारे पनीर को पीसेस में कट कर ली हूँ और इसे एक थाली में निकाल ली हूँ। अभी मैं चूल्हे पे एक कढ़ाई चढ़ाई हूँ और इसमें मैं डालूँगी एक लीटर पानी। मैं इसमें एक लीटर पानी को डाल दी हूँ। पानी को थोड़ा गर्म होने देना है, तभी मैं इसमें चीनी को डालूँगी। अगर एक बार इस मिठाई को बनाइएगा तो बार बार इस तरीके से आप बनाइएगा, क्योंकि इसमें मेहनत बहुत कम होता है। केवल पकने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, नहीं तो बहुत ही कम मेहनत में इसे तैयार कर सकते हैं और ख़राब बिल्कुल नहीं होता है। बिगड़ने का चांस बहुत ही कम होता है, ना के बराबर। देख सकते हैं ये हल्का पानी जो है गर्म हो रहा है। पानी गर्म हो गया है। अभी मैं इसमें डालूंगी एक ग्लास चीनी। ये ढाई सौ ग्राम चीनी है, इसमें बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालना है। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए उबाल आने देना है। देख सकते हैं चाशनी में उबाल आ चुका है। अभी मैं इसमें जो कटे हुए पनीर के पीसेस हैं उसे डाल दूंगी। सारे पनीर के पीसेस को इसमें डाल दी हूँ। अभी मैं इसे हल्का मिक्स कर लूँगी और इसमें ढक्कन लगा दूँगी।
देख सकते हैं इसका ढक्कन मैं लगा दी हूँ और इसको मीडियम हीट पे पकने देना है और इसे बीच बीच में चलाते रहना है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसे नहीं पकाना है, नहीं तो चाशनी सूख जाएगा। देख सकते हैं मैं बीच बीच में इसका ढक्कन हटा रही हूँ और चला दे रही हूँ। देखिए ये इसको पकने में एक घंटा का समय लगता है। देख सकते हैं हल्का इसका कलर चेंज हो गया है और चाशनी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। और एकदम धीमे धीमे हीट पे इसे पकने देना है, क्योंकि इसमें पकने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। और इसे मैं बीच बीच में इसका ढक्कन हटा के इसे चला दे रही हूँ। अगर आपका चाशनी जो है ठीक हो जाए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाए तो इसमें ऊपर से पानी डाल सकते हैं, हल्का गुनगुना पानी। अभी मैं वापस इसका ढक्कन हटा रही हूँ और इसे फिर से मैं चलाऊँगी और इसका ढक्कन लगा दूँगी और इसको कुक होने देना है। देखिए थोड़ा इसका और कलर चेंज हो गया है। मैं वापस इसको चलाई हूँ और इसका ढक्कन लगा दी हूँ। इसी तरीके से चलाते रहना है और बीच बीच में इसका ढक्कन लगाते रहना है। मैं आपको दिखा रही हूँ कि थोड़ा कलर इसका चेंज हो चुका है, लेकिन अभी और टाइम लगेगा इसको पकने में। देखिए इसका कलर जो है ना बहुत थोड़ा और चेंज हो चुका है, बहुत ही अभी ये अच्छा कलर नहीं आया है। और इसे मैं अच्छे से मिक्स करते हुए चला ली हूँ और अभी से वापस मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी। देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आ रहा है। ये मिठाई बहुत ही आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी मैं इसे चूल्हे से उतार ली हूँ और एक बाउल में एक छन्नी लगाई हूँ, इसमें मीठा को डाल दूँगी, जिससे इस मिठाई में जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो बाउल में हो जाएगा। देख सकते हैं, क्योंकि ये ड्राई मीठा है। देख सकते हैं मैं इसे एक प्लेट में भी निकाल दी हूँ। ये ठंडा होने के बाद आप इसे दो तीन घंटे के बाद इसे खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी मिठाई लगती है, तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.